हेलो एवरिवन, वेलकम टो हमारी अपनी पार्ट साला, एजुकेशन इस फ़र ओल, यह हमारा मोटो है तो आज इस वीडियो में हम पॉलिटी से रिलेटेट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिसकस करेंगे उनसे रिलेटेट कुछ MCQs के बारे में देखेंगे, जो की upcoming exams में बहुत बार पूछे गए हैं और पीछे भी बहुत सारे exams में पूछे गए हैं, ठीक है, तो इनसे रिलेटेट ही इनके points के साथ हम कुछ और भी points को add करके समझेंगे तो प्लीज इस वीडियो को ध्यान से दिखेंगे, ध्यान से सुनियेगा इसे, ताकि आपको इससे रिलेटेट बहुत सारे जो फायदे हैं वो आपको exams में direct दिखेंगे, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, इससे पहले कि आगे बढ़ते हैं, अगर आप हमारे वीडियो को प notification आप तक आसानी से पहुँच जाए, चलिए फिर शुरू करते हैं आगे, तो पहला जो point है हमारा, वो point है PM के appointment से लेके, यानि कि Prime Minister के appointment से related, अब Prime Minister के appointment से related, तो यह सबसे पहला है, कि article deal with the appointment of Prime Minister, तो Prime Minister के appointment होता है, वो कौन से article में है, तो वो है article 75 में, वो है हमारा article 75 में, अब बात उठता है कि कौन हमारे Prime Minister को appointment करता है, तो President करते हैं, अब आपके मन में सवाल होगा, कि हम तो appointment तो हम लोग उसने ही choose करके भेशते हैं, यानि कि आपके जाए तो लोग जानते होंगे, कि Prime Minister जो होते हैं, वो जो भी MPs चुन करके हम भेशते हैं, लोग सवाह election में, उन MPs के दौरा चुना गया एक leader होता है, जो कि हमारे देश को represent करता है, तो indirectly रूप से Prime Minister को तो हम लोग choose कर रहे हैं, बट उनका जो appointment है, जो ओत है उनका, वो किन के सामने होता है, तो वो होता है President, President हमारे जो होते हैं, वो लेते हैं, अब President इनके appointment के साथ साथ और भी बहुत सारे appointments को करते हैं, जैसे कि Ministers जो होते हैं, जो भी हमारी Union Ministers होते हैं, वो सारे Union Ministers जो होते हैं, वो उनका appointment जो होता है, वो भी हमारे President के द्वारा ही लिया जाता है, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर हम, तो, who shall communicate to the President of Decision, अब देखें, यह जो आर्टिकल 78, आर्टिकल 78 अभी बहुत हाली में बहुत चर्चा में रहा है, क्यों रहा है, क्योंकि जब देश पे एक हम जानते हैं, कि अभी के टाइम पे, देश में, पेंडमिक फैली भी है, और इंडिया के साथ, जो चाइना का अभी जो बॉर्डर टेंशन सोड़ा था, उसमें भी हम लोग जानते हैं, उसके बारे में, तो आर्टिकल 78 जो है, अब इससे रिलेटेट कैसे है, तो आर्टिकल 78 जो है, वो है, रिलेटेट कि प्राइम मिनिस् मिनिस्टर है, वो इन देश में घट रही घटनाओं के बारे में, और इससे रिलेटेटेट जो भी मिनिस्टर है, उसके द्वारा जो लिया जाता है, उसको हमारे प्रेसिडेंट के सामने उसे प्रस्तुत करते हैं, प्रेसिडेंट को इनफॉर्म करते हैं, यह एक तरह से ड प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के सामने कौन रखते हैं तो प्राइमिनिस्टर रखते हैं चलिए फिर आगे देखते हैं प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट उभ्राइमिनिस्टर रखते हैं तो यह हमारा एक प्रविज़न होता है पर नेक्स्ट है दसुप्रेम कोट अथिच्ट तो अथे फिर्टीन कोट में टॉटल थिवर नंबर और एज़ेंट है इसमें एक बहुत ही एक important amendment bill आया था तो Supreme Court amendment bill जो कि 2019 में आया थे यह लास्ट इयर आया था वो इस विए से यह news हमारे important हो जाती है अब 2019 में जो amendment bill आया था उसको present किये थे हमारे उस वक्त के यानि जो law minister थे हमारे law और justice minister जो थे Mr. Ravi Prasad रवी संकर परसाद रवी संकर परसाद जो थे वो उन्होंने present किया था हमें अब यह जो bill है The Supreme Court amendment bill अब यह है क्या तो यह जो है वो amendment करता है Supreme Court Act 1956 को 1956 में जो Supreme Court Act आया था उसको यह amendment करता है और यह जो related है यह जो Supreme Court amendment bill जो related है जो number of judges को लेके जो number of judges को लेके है अब number of judge में इस act के according कहा यह गया कि जो इससे पहले जो थे वो Supreme Court में maximum 30 judges हो सकते थे बट इस act के बाद इस bill के बाद इन judges की संख्या को बढ़ा कर 33 कर दिया गया जिसमें की 33 number of judges हो जाते है और एक जो होता है वो हमारा होता है Chief Justice जो हमारे Chief Justice होते हैं वो यह टोटल जो हो गया वो हो गया 34 number of judges in the Supreme Court तो हमारे Supreme Chief Justice और जो other judges होते हैं उनका appointment जो होता है वो भी लेते हैं हमारे president लेते हैं उनका appointment कौन करता है तो president करते हैं अब आता है सवाल कि the power of Supreme Court तो Supreme Court के powers कौन-कौन से हैं तो देखें यह important है हमारा Supreme Court के जो different powers हैं उनमें सबसे पहला power जो आता है वो आता है original and appropriate jurisdiction तो पहला है हमारा original and appropriate jurisdiction दूसरा है appointment of ad hoc judges और तिसरा है judicial review यह तीन major power है जो Supreme Court के अंडर में आते हैं अब Supreme Court जो जो जजिजेज होते हैं इन powers को किस तरह से apply करते हैं यह powers जो होते हैं किन articles में आते हैं उनके बारे में हम थोड़ा सा देखते हैं तो जो हमारा original jurisdiction होता है वो इसे रिंटेट है हमारा आता है article 131 में सी तरह सेctar DRúIn से नियु के जो इता है arguing उता है कि चैनको हम कहा सकते हैं कि जो में जिनके अंडर में आते हैं उनको भीsupport कर ने का पावर जो हता है इनके अंडर में आता है फिर रिव्यूज जो होता है जिरीशी रिव्यूज इसमें यह आता है हमारा आृab असेड लेसर से जो पास उख वह हमारे असेड़ीज है उसको रेव्यू करने का भी पावर कłem टो प्र Same अलर्ट कैंडर में आता है चलिए फिर आगे शुरू करते तो जो भी Constitution of इंडिया है उसमे Composition and Judi Diction के लिए जो Supreme Court को प्रवाइड किया गया है जो भी वो प्रवाइड किया गया है हमारा Under the Article of 134 Next है हमारा The National Judiciary Appointment Commission अब देखे ये important है हमारा NJAC इसको परेस मजते है The National Judiciary Appointment Commission अब इसका main काम क्या है तो ये है क्या सबसे पहले तो ये एक body है जो की responsible होता है जितने भी appointments होते हैं या फिर transfer होते हैं judges का Even the higher judiciary में जो भी appointment और transfers होते हैं वो इस body के थुरू होता है जिसके जो main जो उसमें जो main role अदा करते हैं वो करते हैं हमारे Chief Justice of India उसके अलावा Supreme Court के दो Supreme Court judges जो होते हैं Senior Most Supreme Court judges जो होते हैं और Union Ministry of Law and Justice यानि जो हमारे Minister है Minister of Law and Justice वो भी इस commission के हमारे जो हते हैं वो एक member होते हैं तो next आगे देखते हैं The Present Chief Justice अब देखे ये है important कि Present Chief Justice जो है वो है हमारे सरद अरविंद बोबडे ये जो हैं वो हमारे 47th Chief Justice of India हैं इनसे पहले कौन थे? तो हम जानते हैं कि इनसे पहले 46th जो थे वो थे Justice रंजन गोगई Chief Justice रंजन गोगई थे जिन्होंने अपनी पूरे केरियर की सबसे जो आस तक की जो सबसे कंट्रोवेर्सेल कह लीजे या फिर जो सबसे जादा जो इंपोर्टेंट उनका जो जजमिन था वो था अयुद्ध्या के लिए के जिन्होंने अयुद्ध्या के जजमिन दिया था वो थे हमारे Justice रंजन गोगई उनका आभी रीसेंट में आया है उनके पूरे जो आज तक के Judiciary History का सबसे फिसेरी कंटेस्टेंट केसे जो मिस था जिसमें लोग जिसके जो भी हमारे जो लॉयर्स थे वो काफी सिद्धत से उसका डिबेट करते थे उसमें और वो इंडिया का सबसे इंपोर्टेंट केस भी था हमारे जो कि था राम मंदिर का केस तो उसका सुनवाई उसकी जो डिसीजन है उन्होंने वो डिसीजन अंडर सरंजन गोगोई के अंदर लिया गया था जैसमें पांच बेंच की जजस्त थी जोनने उसके सुनवाई के थी तो इसलिए वो इंपोर्टेंट है मारे अभी जो परेंट है वो है शरद अर्विन बोवरे जो की 47th है अब आते हैं आगे तक Article of the Indian Council which deals with the Constitution of the Parliament of India Parliament of India के बारे में कॉन बताता है तो Article 79 जो होता है वो Parliament के बारे में बताता है अब इसमें मेन क्या है Article 79 को समझते है Article 79 जो है, वो एक Council of Parliament of the Union Consist जो Union के अंदर जो भी Parliament आते हैं जो Parliament में कौन-कौन आ गए हमारे तो उसके अंदर में हमारे President आते है उसी के अंदर में हमारा जो House होते हैं जो दो Houses है हमारे The Council of State House जो कि हम जिसको हम राजय सवा करते हैं और Council जो हमारा जो भी है House of People जिसको हम लोग सवा करते हैं तो ये दोनों जो है, वो Article 79 के अंदर में आते हैं Next है हमारा The Article deal with the composition of the Rajasabha अब राजय सवा को और उसके Members के बारे में जो Article 80 नेक्स्ट है हमारा अब एके राजय सवा से अभी जो important है कि राजय सवा किसके द्वारा वो elected होते हैं, राजय सवा के जो member हैं, वो किसके द्वारा elected होते हैं तो वो elected होते हैं हमारे State Legislative Assembly के जो members होते हैं जो हमारे विधान सवा के members होते हैं, जो राजय में विधान सवा होती हैं, उनके जो members होते हैं उनके द्वारा elected होते हैं यह राज सभा के members अब कितने members हैं टोटल राज सभा में तो उनकी संख्या है अभी 238 जो की union ट्रेट्री के द्वारा जो भी हमारे जो state ladies लेटी हैं उनके द्वारा चुनकर आते हैं वो है 238 और इसके अलावा राज सभा में 12 और मेंबर हैं जो की directly nom के द्वारा जो प्रेसिडिन के अंदर उसमें भी प्रेसिडिन का इमपोर्टेंट पावर है जिसके अंदर वो राज जो देश भर के प्रतिश्थित लोग होते हैं जो बहुत important लोग होते हैं जोने अपने फिल्ड में बहुत अच्छे काम किये होते हैं उनसे यह 12 members को चु वो हमारे जो चेर्मेन है वो है उसी तरह लोकसभा के चेर्मेन जो है वो है ओम बिला ये दो चेर्मेन को बारे में आप याद रखिएगा कि लोकसभा के चेर्मेन है वो ओम बिला है और राजसभा के चेर्मेन जो है वो बेंकरिया नाइडू है next है हमारा election in India parliament and state legislative are conducted Elections हमाःे देश में कौन conduct करवाता है It got elections Commission of India Election Commission of India वो हमारे में हमारे में जितने भी elections होते है जितने भी लोग सभा का chosen सबीथान सबाक एकॉंड लिटान सबाक आप करवाता है वो कर लिक्षन Commission of India election Commission ने उसमें टोटल एमिमबर है और तीन मेंबर्स में जो हता है, एक चीफ होते है और दो कमिशनर्स होते हैं, उनका फॉन करता है बाद को लुरे left एक और बात आपको जानी चाहिए, जो की अभी के जो चीफ in time are the uh आ इसी साल नीज में 2020 के नीज में था है हमारा जिसमें की इसके जो चीफ जो एकशन कमिशन हं जो चीफ है, टिर सुनील एरूर इसको हम SORT में कहते हैं Forum of Election Management Body of South Asia जिसको हम लोग कहते हैं SORT में F-E-M-B-O-S-A F-E-M-B-O-S-A Forum of the Election Management Bodies of South Asia तो उनके Chairman बनाए गये थे हमारी जो Chief Election Commission है Mr. Sunil Arroda वो अभी हमारी इस साल के लिए इस टर्म के लिए 2020 टर्म के लिए Forum of Election Management Bodies of South Asia के हमारे जो है उसके Chief बनाए गये हैं जो कि हमारा जो 10th Annual Meeting था इसका F-E-M-B-O-S-A का जो 10th Annual Meeting था उसमें ये डिसर लिया गया कि जो Chief Justice of Chief Election Commission Mr. Sunil Arroda जो है वो वहां के New Chairman बनाए गया है तो ये इसलिए भी इंपोर्टेंट न्यूस है चलिए आगे देखते हैं The Article of News Election Commission इंदा Election Commission किस Article के अंदर में आता है तो ये भी जा लिए Article 324 के अंदर में आता है अब नेक्स्ट है हमारा Number of Seat Reserved by the Schedule Cast and लोकसभा वो किस Article के अंदर में आते हैं तो जो जितने भी electoral system है हमारे देश का जो हमारे provisions for the electoral system जो है वो आता है हमारा Article 324 से लेके 329 के बीच में Next है हमारा The election for the लोकसभा कितने साल अपर होता है तो सबको परता है ये पांस साल के लिए होता है हमारा अब यह important है दोस जो लोकसभा कि जो आप कहा सकते हैं कि जो sessions है जो last session और जो newly session जो नया session आता है उनके बीच का जो maximum duration होता है वो होता है 6 month का 6 month का maximum दूरता है उससे ज़्यादा का duration लोकसभा के 2 sessions के बीच में नहीं राखता सकता है अगर ऐसा जोड़ी पड़ता है बीच में ऐसा कभी बहुत ज़्यादा जोड़ी होता है तो भी नहीं होता है और उस case में जो precedent होते हैं वो time to time हमारे sessions को बुला सकते हैं यह उनके पास right होता है next होता है elections जो constituency हमारा उससे related अब यह important अभी है कि जो smallest लोग सभाग concessi cią right है वो हमारा चान लीअचोक देली का ग्यालीक वह हमारे smallest लोग सभाग एक्षन है बाई एरिया यह द्यान दिजागा होग एरिया के लिए ज्ょ Conserv пре Marriage और एरिया के लिए जो largest है । उसका नाम क्या है तो लगने लगने चींट और अपर के वाधिया के लाफे हैं इसे लड़ा उसमें इसके साथ आप ये भी याद रख सकते हैं वो smallest one है तो उसमें आता है number of voters के according लक्षदीव आता है हमारा लक्षदीव जो होता है वो number of voters के according हमारा smallest consistency है उसी तरह largest consistency कौन होता है जिसमें number of voters के थोड़ी हो जाए तो largest में आते है हमारे numbers of voters के थोड़ी होते हैं वो आता है हमारा आंदर परदेश का कोई कंसिशिए है मैं भूल रहा हूँ उसका नाम तो एक वो है लार्जस में आता है चलिए आगे देखते हैं हम लोग लास्ट जो है हमारा वो है union budget of India is referred in the article दाभी union budget जो होता है जो हरसा union budget आता है वो इंडिया किस article के अंदर में आता है तो आता है article 112 112 के अंदर में ये आता है हमारा तो इसी किसां हमारा video जो होता है वो समाथ होता है thank you very much for watching चलिए